हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको प्रोवाइड किया जाए, उसके बाद कहा जाए भाई इसका सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो तब आपको पूरा मिलेगा। तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको मिलने वाला है complete video course, complete course, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। चलो भाई इसी से के साथ हम करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं त्रिभुज चैप्टर के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जो कि MCQs हैं, जिसे हम कहते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न, वो करने वाले हैं, जिसमें कि हम करने वाले हैं पार्ट दो को। और जैसा आप लोगों को पता है, इससे पहले हमने पार्ट एक को कंप्लीट किया था और इन सबसे पहले हमने इस त्रिभुज चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट वीडियो खत्म कर रखे हैं, पूरे एनसीईआरटी का सॉल्यूशन कर रखा है। साथ ही साथ इसका एक इसका जो वन शॉट वीडियो है, जो वन शॉट वीडियो जो एक वीडियो में पूरे कंप्लीट चैप्टर का जो रिवीजन है उसको भी हमने कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद हम आए हैं MCQs के पार्ट वन को हमने किया, जिसमें हमने बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन देखे हैं। और आज हम लेके आए हैं part 2, और आज भी और भी ज़्यादा कहते हैं इंपॉर्टेंट और बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं। भाई हमारा टारगेट ये है कि आपका कुछ छूटे ना, ठीक है ना, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ ना हो कि भाई आपको लगे ऐसा कि भाई ये क्वेश्चन अगर पेपर में आ गया तो अरे ये तो देखा ही नहीं, ठीक है भाई ये तो देखा ही नहीं, पता नहीं कहाँ से कैसा क्वेश्चन। भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको हमेशा ये लगना चाहिए भाई ये क्वेश्चन तो हमने देखा हुआ है, ये तो हमने किया हुआ है, ये भी आता है, ये भी आता है और ये भी आता है, भाई यही चीज़ सुनना है। ओके, तो बस साथ में बने रहिए, आखिर तक बने रहिए, मजा आने वाला है। हर एक तरह के क्वेश्चन हम करने वाले हैं, हर एक तरह के पैटर्न के, के क्वेश्चन करने वाले हैं और मजा आने वाला है। करें स्टार्ट? चलो भाई ठीक है, करते हैं, देखते हैं भाई नेक्स्ट में क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, यानी कि प्रश्न इकतीस की बात कर रहे हैं। इससे पहले तीस क्वेश्चन हम पहले पार्ट में कंप्लीट कर चुके हैं। तो देखते हैं भाई यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो भाई इसमें कह रहा है किसी त्रिभुज में त्रिभुज के किसी भुजा के मध्य बिंदु से, इसने क्या कहा है फिर से देख लीजिए, मैं त्रिभुज बना देता हूं पहले, ये एक त्रिभुज बनाया, ठीक है भाई। इसने कहा है किसी त्रिभुज में त्रिभुज के किसी भुजा के मध्य बिंदु से, त्रिभुज के किसी भुजा के मध्य बिंदु से, भाई जो जो कह रहा है उसको समझो, ठीक है। मध्य बिंदु से एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा दूसरी भुजा को एक समान भुजा के समांतर रेखा, भाई ये समांतर रेखा ऐसे खींच दी गई है, ठीक है भाई, समांतर रेखा खींच दी गई है। भाई इसका मिड पॉइंट है, मध्य बिंदु है, इससे एक रेखा खींची गई जो एक भुजा के समांतर है, खींच दिया, तो वो दूसरी भुजा को, दूसरी भुजा को कैसे विभाजित कर रहा है? तो वही कह रहा है ना, एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा दूसरी भुजा को क्या कर रहा है? तो भाई क्या समत्रिभाजित कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है, चार भागों में बांटती है, क्या करता है भाई ये? इनमें से कोई भी नहीं है भाई। त्रिभाजित मतलब होता है समत्रिभाजित मतलब होता है तीन समान भागों में बांटना। क्या इसके तीन टुकड़े हो गए? नहीं भाई, दो ही टुकड़े हुए हैं, मतलब दो ही भाग विभाजन हुआ है इसका। तो दो विभाजन हुआ है तो क्या होगा, कैसा विभाजन होगा? तो इसने कहा है भाई समद्विभाजन, मतलब ये जो इसके दो टुकड़े टूटे हैं दोनों बराबर टुकड़े टूटे हैं, क्या ये सही है? तो भाई बिल्कुल सही है। एक चीज याद रखना, क्या चीज, कि अगर ये रेखा इसके समांतर है तो इनकी भुजाएं एक ही अनुपात में होगी, और ये कहा था बीपीटी ने, ठीक है भाई। भुजाएं एक ही अनुपात का मतलब क्या हो गया, A B C D E, यानी बीपीटी ने कहा था एडी बटे में डीबी बराबर में होगा ए ई बटे में ई सी। भाई ये चीज होगा, भाई एडी बटे में डीबी बराबर होगा ए ई बटे में ई सी। डन, ठीक है। अब इस, देखो बीपीटी ने कहा था कि अगर भुजा समांतर है, ये भुजा इसके समांतर है तो भुजाएँ एक ही अनुपात में होगी, जो दो भुजाएँ अलग-अलग हैं। तो भाई इसका अनुपात तो एक है, क्यों एक है? क्योंकि ये और ये बराबर है, और जब बराबर है तो कट के एक ही आएगा। भाई बराबर तो कट के एक ही आएगा, तो ये भी बराबर होगा तभी तो कट के एक आएगा, तभी तो कट के एक आएगा और दोनों आपस में बराबर हो पाएँगे। भाई इसका मतलब ये दोनों भी बराबर है, यानी ए ई जो है वो ई सी के बराबर है, यानी कि ये बिंदु इसका समद्विभाजन कर रहा है। डन, तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड ही करेक्ट आएगा। चार भागों में तो बांट ही नहीं रहा और इनमें से कोई नहीं तो है ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आता है। ओके, तो यहाँ पर हम चेक करते हैं तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो आपको पता होना चाहिए समद्विभाजित क्या होता है, भाई समद्विभाजित क्या होता है ये पता होना चाहिए। ये आपको पता होना चाहिए कि अगर एक एक बिंदु जो कि इसका मध्य बिंदु है और दूसरे भुजा के समांतर रेखा वहां से खींची जाए इस मध्य बिंदु से, तो वो तीसरी जो भुजा होगी उसको भी समद्विभाजित करता है। डन, चलो भाई ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन में देखते हैं किस तरीके का है। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ देखा है दो त्रिभुजों में सभी संगत कोण बराबर हों। भाई दो त्रिभुज है उसमें सभी संगत कोण बराबर हैं, तो त्रिभुज की संगत भुजाएँ क्या होगी? भाई इसने कहा एक त्रिभुज ये है, एक त्रिभुज ये है, ठीक है भाई। इसने कहा है दो त्रिभुज की संगत कोण बराबर है, यानी कहा जाए ये अगर x है तो ये भी x है, भाई ये y है तो ये भी y है, और ये z है तो ये भी z है। यानी ये कहना चाह रहा है कि अगर इसके तीनों भुजाएँ, तीनों जो कोण हैं वो इसके तीनों कोण के बराबर हो जाएं, जैसा कि कहा है इसने संगत कोण बराबर, यानी पहला कोण पहले से, दूसरा दूसरे से, तीसरा तीसरे से। संगत का मतलब ध्यान रखना क्या है, संगत कोण का मतलब क्या है, पहला पहले से, दूसरा दूसरे से, तीसरा तीसरे से बराबर हो रहा है यहाँ पे। तो उस कंडीशन में ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो जाएँगे, तो ये समरूप हो जाएँगे। और जब दो त्रिभुज समरूप हो जाते हैं तो उनकी भुजाएँ क्या होती है, तो भाई एक ही अनुपात में आ जाती है। भाई एक ही अनुपात में आने का मतलब यहाँ पर क्या है, समान अनुपात में होगी, ठीक है, समान अनुपात में होगी, तो ये इसका ऑप्शन होगा। अब ये सेकंड ऑप्शन समान अनुपात में नहीं होगी तो ये तो गलत ही है। और ए और बी दोनों कैसे हो सकते हैं भाई, होगा भी नहीं भी होगा, ऐसा कैसे होता है, तो ये भी गलत है। यानी हमारा ऑप्शन पहला वाला ही करेक्ट आ रहा है, इसको हम चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई इसको हमने देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन में देखते हैं किस तरीके का क्वेश्चन है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो भाई ये क्वेश्चन नंबर तैंतीसवां जो है, प्रश्न तैंतीसवां है। इसमें हम देख रहे हैं भाई एक व्यक्ति 10 मीटर पूर्व की ओर जाता है, ठीक है भाई, और फिर 30 मीटर उत्तर की ओर जाता है। भाई इसके लिए आपको उत्तर और पूर्व पश्चिम पता होना चाहिए, डायरेक्शन आपको पता होना चाहिए। तो भाई एक बार डायरेक्शन आपको रिपीट करा देता हूँ, उसके बाद भाई दोबारा नहीं, दोबारा मत पूछ लेना, ठीक है, एक बार रिपीट करा देता हूँ, यहाँ पर चीजें देख लो क्योंकि इस पर, इसके बेस पर क्वेश्चन आ ही जाते हैं, ठीक है, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। चलो भाई मैं बताता हूँ, यहाँ पर जब भी कागज पे, जब भी हम पेपर पर कभी भी उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम बनाते हैं तो हमेशा याद रखना, चाहे आप किसी भी दिशा में बैठे हो, चाहे किसी दिशा में बैठे हो, किसी दिशा में आपने पेपर रखा हुआ हो, लेकिन पेपर पर जो हम उत्तर दक्षिण पूर्व बनाते हैं वो हमेशा ऊपर बनाते हैं, उत्तर बनाते हैं, ठीक है, और नीचे बनाते हैं दक्षिण बनाते हैं, ठीक है, और इस साइड आता है पश्चिम आता है, और ये आता है पूर्व आता है, ठीक है, ये चीज़ हमारे पास होता है, याद रखना हमेशा, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, यही चीज आएगा। डन डन, चलो भाई ठीक है। अब इसके बाद फिलहाल जो इसने कहा है 10 मीटर पूर्व कहा है, तो हम क्या देख पा रहे हैं 10 मीटर पूर्व, ये हमारा सेंटर है, इससे पूर्व की तरफ जाना है तो 10 मीटर गए पूर्व में, ठीक है भाई। उसके बाद कहा है 30 मीटर उत्तर की ओर, उत्तर की बात करें तो उत्तर ऊपर जाता है ऐसे, ठीक है, ये 30 हो गया, ये 10 हो गया। अब इसने कहा है क्या प्रारंभिक बिंदु से उसकी दूरी क्या होगी, भाई ये यहाँ पर पहुंच गया, इसकी दूरी प्रारंभिक बिंदु से क्या होगी, तो हम यहाँ देख पाते हैं कि ये एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, भाई बिल्कुल बन रहा है, 90 डिग्री का कोण बन रहा है यहाँ पे। अब समकोण बन रहा है मतलब पाइथागोरस लगेगा, और पाइथागोरस के अकॉर्डिंग क्या होगा भाई, ये एक्स होगा, और इस एक्स का जो वर्ग होगा बाकी दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होगा, यानी हम कह सकते हैं भाई 10 का वर्ग प्लस में 30 का वर्ग, इन दोनों के वर्गों का योग जो है एक्स, एक्स के वर्ग के बराबर होगा। अब यहाँ पर लिख सकते हैं 10 का वर्ग कितना आएगा तो 100 आएगा, 30 का वर्ग आएगा 900 आएगा, ठीक है, और ये एक्स आ गया, वर्ग हटाओगे तो इधर रूट लग जाएगा। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसकी बात करें तो ये आ रहा है कितना, 1000 आ गया भाई, भाई इसको जोड़ा 100 को 900 में जोड़ोगे तो 1000 ही आएगा। डन, चलो भाई ठीक है। अब यहाँ पर देखा जाए तो क्या दिख रहा है भाई, 100 है मतलब सॉरी 1000 है मतलब 10 गुने 10 गुने 10 ये आ रहा है भाई, ऐसे ही तो 1000 आएगा, इसको तोड़ा जाए तो ऐसे ही बनेगा। अब यहाँ देख पा रहे हैं ये दो पेयर बन गए हैं, जोड़े बन गए हैं, और इनको गुना किया जाए तो इसका वर्ग आ जाएगा, और वर्ग से रूट कट जाता है, लेकिन जिस पे वर्ग है उसी का रूट कटता है, सबका रूट नहीं कटता है। तो इन दोनों को गुना किया तो 10 पे वर्ग आ गया, उस 10 के वर्ग से रूट कट जाएगा और उस 10 को हमने बाहर ले लिया, चलो ठीक है। लेकिन ये बेचारा 10 अंदर फंस गया क्योंकि इसके पास वर्ग नहीं बचा है, तो इसको भाई अंदर ही रखेंगे, रूट के अंदर ही रखेंगे। और इतने मीटर, क्या ऑप्शन में कहीं ऐसा दिख रहा है कि भाई इसके बीच की दूरी 10 रूट दस है? तो भाई बिल्कुल ऑप्शन में पहला ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है हमें 10 रूट दस, तो इसको चेक करते हैं क्या ये सही है। तो भाई देखा हमने तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ में दे रखा है भाई चौंतीसवां क्वेश्चन, जिसमें है ए बी सी में कोण बी जो है वो 90 डिग्री का है। भाई कोण बी 90 डिग्री का, तो ये देख लेते हैं। भाई मैंने एक त्रिभुज बनाया, इसमें इस 90 डिग्री वाले को बी मान लिया क्योंकि इसने कहा था कोण बी 90 का है। बाकी क्या होगा तो भाई ये ए होगा, ये बी है, तो ये वाला सी होगा, ठीक है भाई। अब इसने कहा है इनमें से कौन सी सिचुएशन ठीक है। अब हमें पता है ये वर्ग वाली सिचुएशन इसमें क्या बनती है, तो भाई पाइथागोरस बनती है। पाइथागोरस क्या बनाता है भाई, दो भुजाएं जो अलग अलग छोटी होती है ए बी का वर्ग प्लस में बी सी का वर्ग जो होता है, भाई नब्बे के सामने वाला कर्ण होता है, तो बड़ी भुजा होती है। बड़ी भुजा का वर्ग इन दोनों छोटे भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, मतलब दोनों के वर्गों का योग कर दिया, जोड़ दिया वर्ग करके, मतलब स्क्वायर करके जोड़ दिया गया है, तो इसके इक्वल टू में बराबर में क्या आएगा, ए सी का वर्ग आएगा। ठीक है, क्या ऐसा ऑप्शन कहीं दिख रहा है? तो भाई एक तो ऑप्शन दिख रहा है ए सी का वर्ग बराबर बी सी और ए बी, बिल्कुल सही। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर हमें दिख रहा है, इसको चेक कर लें क्या ये सही है। भाई पाइथागोरस लगाया और क्या ही गलत होगा, ये तो बिल्कुल सही है, नो प्रॉब्लम, देख लेते हैं, बिल्कुल सही, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ हमें दे रखा है भाई क्या, ए बी सी एक त्रिभुज है, ठीक है भाई, और इस त्रिभुज के अंदर ए बी तेरह है, बी सी बारह है और ए सी पाँच है। भाई मैंने एक त्रिभुज बनाया यहाँ पर, इस तरह से बना दिया है भाई। इसमें देखा भाई क्या क्या चीज़ है, ए सी और बी, ये हो गया हमारे पास, ठीक है भाई। अब इसने क्या कहा है भाई, इसमें ए सी है पाँच का, तो भाई ये पाँच लिखा हमने, और बी सी है बारह का, तो ये बारह लिखा, ए सी है तेरह का, तो ये तेरह लिख दिया भाई, ये लिख दिया मैंने भाई, जैसे जैसे था लिख दिया त्रिभुज पे। अब इसने पूछा है अब कोण सी कितने का होगा, ये कोण कितने का होगा। अब भाई ऐसे कैसे बता दे, भुजा ही दे रखी है, कोण कैसे बता बता पाएंगे। तो भाई इसमें देखेंगे क्या ये पाइथागोरस फॉलो कर रहा है। पाइथागोरस मतलब बड़ी भुजा का वर्ग क्या दो छोटी भुजाओं के वर्गों के बराबर है, अगर ऐसा है तो बड़ी भुजा के सामने वाला कोण नब्बे डिग्री का हो जाएगा। चेक कर लेते हैं भाई, तेरह का वर्ग क्या होता है, तेरह का वर्ग होता है वन सिक्स नाइन होता है, ठीक है। और यहाँ पर इन दोनों के वर्गों का योग किया जाए तो ये क्या पाँच के वर्ग और बारह के वर्ग के बराबर है, तो हमने देखा ये पच्चीस है और ये एक सौ चवालीस होगा, और इसको जोड़ा तो वन सिक्स नाइन ही आ रहा है। अरे वाह, ये तो बराबर आ गया, यानी इसका वर्ग जो है इन दोनों के वर्गों के योग के बराबर आ गया है, और आ गया मतलब ये समकोण त्रिभुज है और ये बड़ी भुजा है, बड़ी भुजा के सामने का कोण नब्बे का आएगा, तो ये कोण नब्बे डिग्री का आ गया, तो हम कह सकते हैं सी कोण नब्बे का है। और यहाँ पर हमने चेक किया तो ये थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, जो कि सी का मान नब्बे डिग्री आ चुका है। डन। तो भाई इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने इसको चेक किया तो एक मिनट, बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ हमें दे रखा है भाई ए बी सी त्रिभुज के अंदर ए डी जो लंब है बी सी पर, चलो भाई लिख देखते हैं कैसे क्या है। अ अ अ ए बी सी ये एक त्रिभुज बना दिया, ठीक है। इसमें ए डी जो है वो लंब खींचा गया है, ए डी लंब खींचा गया है बी सी पर, चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसने कहा है ए बी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर हमें ज्ञात करना है। ए बी कहाँ है, तो भाई ए बी मतलब इसका स्क्वायर और सी डी मतलब इसका स्क्वायर, दोनों के स्क्वायर को जोड़ना है, हमें बताना है कितना होगा। तो भाई अगर मैं इसका स्क्वायर निकालता हूँ ए बी का, तो किसके बराबर होगा, तो भाई ए बी का स्क्वायर जो होगा वो इसका वर्ग प्लस इसके वर्ग के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि ये नब्बे डिग्री का है। तो भाई ये तो बन गया समकोण त्रिभुज, तो भाई लगेगा पाइथागोरस। तो ए बी का वर्ग आ रहा है हमारे पास ए डी का वर्ग प्लस में बी डी का वर्ग आ गया, ठीक है। इस त्रिभुज की बात करें तो इसके अकॉर्डिंग ए सी का वर्ग कितना होगा, तो भाई ए सी का वर्ग होगा ए डी का वर्ग प्लस में सी डी का वर्ग होगा, भाई यही होगा। भाई ए डी का वर्ग प्लस सी डी का वर्ग इसके बराबर होगा, यही चीज़ आएगा। चलो भाई बहुत बढ़िया। इस ए डी को उठा के इस साइड लेके आते हैं तो कितना होगा भाई, आ, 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 इस साइड तो ये बचा, फिर सी डी बचा बस, ठीक है, या फिर हाँ चलो सही सही है, सी डी लिख दिया। इसको उठा के इधर लेके आए तो ए सी का वर्ग प्लस ए डी का वर्ग, ये आ गया भाई। ए सी का वर्ग plus A D, A D plus का क्यों होगा, प्लस का नहीं होगा, माइनस का होगा भाई। ये प्लस का उठ के इस साइड आएगा तो माइनस का ही होगा। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं दो समीकरण आ गई है, ए बी के स्क्वायर बराबर ये आ गया और सी डी के स्क्वायर बराबर ये आ गया है। इसने क्या कहा था, दोनों का योग चाहिए, जोड़ना चाहिए। तो भाई दोनों को अगर मैं जोड़ता हूँ, इन दोनों को जोड़ता हूँ तो क्या आएगा, तो भाई मैंने जोड़ा ए बी का वर्ग प्लस में सी डी का वर्ग, इन दोनों को जोड़ा तो ए बी के वर्ग का आंसर क्या था, ए डी का वर्ग प्लस में बी डी का वर्ग, ये लिखा भाई ए डी का वर्ग प्लस में बी डी का वर्ग, ठीक है, प्लस में सी डी की जगह क्या लिखेंगे, ए सी माइनस ए डी होगा। तो भाई लिखा मैंने क्या, ए सी माइनस ए डी, ये लिख दिया। अब इसमें देख रहे हैं ए डी से ए डी कट चुका है, भाई कट चुका है, बचा क्या, बी डी का वर्ग प्लस में ए सी का वर्ग। क्या ऑप्शन में कहीं है बी डी का और बी डी और ए सी, भाई बी डी और ए सी, ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आ रहा है। फर्स्ट ऑप्शन में हमें दिख रहा है भाई बी डी और ए डी आ चुका है, ए डी क्या है, बी डी और ए सी है, तो वो वही चीज़ आ रखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने देखा तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ओके चलो। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर भाई किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा त्रिभुज के अन्य भुजाओं के को किस अनुपात में विभाजित करती है। तो भाई हमें इसने कहा कि, कि त्रिभुज के अंदर त्रिभुज है, एक भुजा के समांतर कोई दूसरी रेखा खींची गई है, ठीक है, तो वो बाकी दो भुजाओं को किस अनुपात में बांटती है, तो भाई इसका अनुपात हमें क्या पता, लेकिन एक चीज जरूर पता है, जिस भी अनुपात में बांटेगी दोनों समान अनुपात में होंगे, यानी दोनों के दोनों क्या होंगे, समान अनुपात में होंगे। कहाँ क्या दे रखा है भाई, समान तो नहीं लिखा, एक ही अनुपात लिखा हुआ है, एक ही अनुपात मतलब भी समान अनुपात होता है भाई, जो अनुपात इसका होगा वही अनुपात इसका होगा। ये रीजन क्या है, बीपीटी के अकॉर्डिंग। बीपीटी यही कहता था कि अगर एक त्रिभुज में एक भुजा के समांतर कोई दूसरी रेखा है और वो बाकी दो भुजाओं को काट रही है तो उनको एक ही अनुपात में काटेगी, तो वही चीज आ गया, एक ही अनुपात में काटा है, ठीक है। तो इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ओके चलो। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें भाई, अड़तीसवां क्वेश्चन, कोई आदमी यदि पूरब की ओर 10 मीटर तथा उत्तर की ओर 24 मीटर की दूरी तय करे, भाई क्या कह रहे हैं भाई, पूरब की ओर 10 मीटर तथा उत्तर की ओर 24 मीटर दूरी तय कर रहा है, ठीक है भाई। अब इसने कहा है तो पूर्वोत्तर दिशा में चली गई दूरी क्या होगी। अब ये क्या कहना चाहता है भाई, पूरब किस साइड था, पूरब हमारा क्या था, पूरब भाई इस साइड था, ठीक है। और दूसरा क्या था भाई, उत्तर है, उत्तर की बात करें, उत्तर उत्तर हाँ बिल्कुल उत्तर, पर यहाँ पर ये सेंटर था, इस साइड पूरब है, इस साइड उत्तर था भाई, ऊपर उत्तर होता है, यही था ना भाई, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, यही चीज़ था भाई। तो हमने फिलहाल पूरब और उत्तर ही लिया है। अब इसने कहा है यदि पूरब की ओर 10 मीटर, भाई गया पूरब की ओर 10 मीटर, और उत्तर की ओर, उत्तर मतलब ऊपर की ओर, ये गया 24 मीटर, ठीक है। अब इसका, इसके बीच की दूरी क्या होगी भाई, फिर से हमने x माना, सेम कुछ उस तरह का, का ही क्वेश्चन है जो भी थोड़ी देर पहले किया था। इसमें हम x का वर्ग निकालते हैं तो क्या आएगा, तो ये आ रहा है 24 का वर्ग प्लस में 10 का वर्ग आएगा, और इसको जोड़ा तो ये आ रहा है पाँच सौ छिहत्तर। याद रखना 24 का वर्ग कितना होता है, पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। और 10 के वर्ग की बात करें तो ये होता है 100, इन दोनों को जोड़ा तो ये आ रहा है छः सौ छिहत्तर, ठीक है, x का वर्ग आ गया। और छः सौ छिहत्तर किसका रूट होता है, मतलब छः सौ छिहत्तर का रूट क्या होता है, तो भाई x का मान अगर मैं निकालता हूँ तो ये अंडर रूट में छः सौ छिहत्तर आएगा, और जो कि आएगा छब्बीस आएगा। भाई छब्बीस का ही तो वर्ग छः सौ छिहत्तर होता है, तो भाई छः सौ छिहत्तर का रूट क्या होगा, छब्बीस होगा। डन। तो ये हमने लिख दिया, क्या ऑप्शन में छब्बीस कहीं है, तो भाई ये छब्बीस दिख रहा है हमें, छब्बीस मीटर यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है। इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने इसको देखा तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो भाई, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो एक सम समबाहु त्रिभुज है जो कि एबीसी है, की भुजाएँ 6 सेंटीमीटर हैं, ठीक है भाई। त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी, भाई एक समबाहु त्रिभुज क्या रखा है, इसकी क्या दे, दे रखा है इसके अंदर, एक समबाहु त्रिभुज है 6 सेंटीमीटर। भाई मैंने ये लिखा, ये बना के देखते हैं ज़्यादा समझ में आएगा। छः आ गया, छः आ गया, ये छः आ गया, भाई ये हो गया। अब इसने कहा इस त्रिभुज की ऊंचाई, ऊंचाई का मतलब क्या होता है, तो एक लंब खींचा जाएगा यहाँ पे, ठीक है, और यही इसकी ऊंचाई होगी, ठीक है, ये इसकी ऊंचाई एल्टीट्यूड कहा जाता है, वही चीज़ हो गई। अब यहाँ से देखेंगे ये छः है तो इसका ये आधा होगा, क्योंकि अगर आप यहाँ पे लंब डालोगे तो ये इसकी माध्यिका भी होगी, भाई समबाहु त्रिभुज में माध्यिका भी होती है, ठीक है। तो भाई ये छः का है पूरा, तो ये कितने का आ जाएगा, तो भाई इसको कह सकते हैं ये तीन का आ गया, ठीक है, ये भी तीन का आ गया। हमें चाहिए इसकी लंबाई, इसकी लंबाई चाहिए। अब यहाँ से देख सकते हैं भाई इसमें भी लग रहा है पाइथागोरस, भाई नब्बे है तो नब्बे के सामने वाला ये कर्ण होगा, यानी हम कह सकते हैं छः का वर्ग जो है वो x का वर्ग प्लस में तीन के वर्ग के बराबर होगा, इसका वर्ग इन दोनों के वर्गों के योग के बराबर होगा, लिख दिया हमने। भाई यहाँ से हमने निकाला x का वर्ग, ये तीन को उठा के इस साइड लेके आएँगे तो छत्तीस माइनस में तीन का वर्ग यानी नौ, ये कर दिया माइनस, तो x का वर्ग कितना आ गया, तो सत्ताईस आ गया, ठीक है भाई सत्ताईस आ चुका है। क्या सत्ताईस ऑप्शन में है ये x का वर्ग, तो वर्ग थोड़ी, हमें तो x निकालना है, हमें तो भुजा की ऊंचाई मतलब इसकी ऊंचाई मतलब x का मान निकालना है, तो x का मान कैसे निकलेगा, तो भाई यहाँ मैं बात करूँ ये आएगा रूट में सत्ताईस आएगा, भाई वर्ग हटाओगे तो रूट में आएगा, और सत्ताईस को कैसे लिख सकते हैं, तो हम इसको लिख सकते हैं भाई क्या, तो तीन गुने तीन गुने तीन, भाई तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस ये आ रहा है। अब जो यहाँ पर जोड़े बन रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो इसका पेयर बन गया है, अब इसका पेयर बन चुका है यानी क्या है, तीन गुने में तीन यानी तीन का वर्ग होगा, और जिसके पास वर्ग आ गया उसने रूट को हटा दिया अपना, और जिसके पास नहीं आया वो बेचारा बच गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं तीन बाहर आ गया और ये रूट तीन अंदर आ गया, तो तीन रूट तीन कहीं पर ऑप्शन है, तो भाई ये थर्ड ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है भाई तीन रूट तीन। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई इसको हमने देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ओके चलो भाई।
हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ हमें दे रखा है भाई प्रश्न 40, यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे कोण दूसरे त्रिभुज के कोण के बराबर है। इसने कहा भाई एक कोण इसका उसके बराबर है। भाई मैं बना देता हूँ यहाँ पे त्रिभुज, पहले चीज़ें और अच्छी तरह से समझ में आएगी। ये लिखा हमने A B C P Q R, ये लिख दिया भाई। भाई दो त्रिभुज हमने लिख दिए हैं। इसने कहा है यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर है, ठीक है, तो इसकी बात करें भाई मान लो ये कोण इसके बराबर है, ठीक है, तथा इन कोणों के अंत को अंतर्गत करने वाले, अंतर्गत करने वाले मतलब इस कोण को बनाने वाले ये दोनों भुजा समान अनुपात में है उसके। तो यहाँ की बात करें ये और ये और ये और ये, ये दोनों समान अनुपात में है, यानी कहा जाए तो हम कह सकते हैं ए बी बटे में पी क्यू बराबर में है ए सी बटे में पी आर। भाई ये चीज़ देगा समान अनुपात में है और इन दोनों के अंतर्गत वाला कोण जो है वो बराबर है, ठीक है भाई। अब इसने कहा है तब ये दोनों त्रिभुज क्या होंगे, तब दोनों त्रिभुज होंगे क्या होंगे, क्या ये सर्वांगसम होंगे, क्या समरूप होंगे, क्या समरूप नहीं होंगे, या सर्वांगसम नहीं होंगे, क्या चीज़ होगा ये, ठीक है भाई, क्या होगा ये। तो यहाँ की बात करें भाई इसके अंदर क्या हो रहा है, क्या ये दोनों एग्जैक्ट सेम है? एग्जैक्ट सेम मतलब भाई समान अनुपात में का मतलब क्या है कि अगर ये दो है तो ये भी दो होगा, मतलब ये दो है तो ये चार का आ गया, और ये चार का है तो ये आठ का होगा, मतलब डबल हो रहा है या ट्रिपल हो रहा है, कोई भी एक मल्टीप्लाई में गुना में सेम अनुपात में बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन हमें देख, हम देख पा रहे हैं यहाँ बढ़ तो रहा है, क्या सेम हो रहा है? तो सेम का तो कोई गारंटी नहीं है। जब सेम की गारंटी नहीं है तो हम समरूप सर्वांगसम नहीं कह सकते। और ये रीजन जो आ रहा है किसका भाई, दो भुजाएँ एक ही अनुपात में है, उनके बीच का कोण बराबर है, यानी हम कह सकते हैं भुजा कोण भुजा से क्या होगा, समरूप होगा, क्योंकि अनुपात में जब आता है तो हमारा समरूप आता है, और अगर चीजें बराबर होती, अगर ये अनुपात ना कह के बराबर कहता तो हम इसे सर्वांगसम लिख देते हैं। डन। चलो भाई आते हैं नेक्स्ट पे, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। पहले इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ में दे रखा है किसी त्रिभुज के मध्यगत रेखा रेखाएँ आधार को, मध्यगत मतलब क्या होता है भाई, इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब है माध्यिका, माध्यिका और मध्यगत बात एक ही होती है। तो फिलहाल इसने कहा है कि एक त्रिभुज है, इसके मध्यगत मतलब ये एक रेखा खींची है यहाँ पे, ठीक है, तो वो आधार को, अगर ये माध्यिका है, अगर ये माध्यिका है तो आधार को क्या करेगी, तो भाई माध्यिका हमेशा आधार को समद्विभाजित करती है। तो भाई कहीं लिखा है समद्विभाजित, तो समद्विभाजित करती है, ये लिखा हुआ है, फर्स्ट ऑप्शन समद्विभाजित किया हुआ है, ठीक है। तो भाई यही इसका करेक्ट है, समत्रिभाजित का है, तीन भागों में तो बांट ही नहीं रहा, समान क्या करेगा, वो तो होगा ही नहीं। तो भाई क्या हो रहा है, समद्विभाजित हो रहा है, इसको चेक करते हैं तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ओके चलो भाई।
हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल क्रमशः कितने हैं, नौ वर्ग सेंटीमीटर और सोलह वर्ग सेंटीमीटर है। ठीक है भाई, इसने कहा है भाई क्षेत्रफल जो है पहले का और क्षेत्रफल जो है दूसरे का, भाई पहले का क्षेत्रफल और दूसरे का क्षेत्रफल, इन दोनों का जो अनुपात है वो कितना दे रखा है, नौ बटे में सोलह दे रखा है। ठीक है भाई, नौ बटे सोलह हो गया। अब इसने कहा उनकी संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा, तो भुजाओं का अनुपात क्या होगा, तो वही भुजाओं का अनुपात होगा इनके, मतलब क्या है, भुजाओं का अनुपात जो होता है वो उनकी भुजा, जैसे मैंने लिखा इसकी भुजा एक्स है, इसकी भुजा वाई है, इनके अनुपात के वर्ग के बराबर होगा, भाई ऐसा ही होगा। ठीक है, अब यहाँ से अगर मैं निकालूं तो भुजाएँ क्या होगी, तो भाई भुजाएँ यहाँ से स्क्वायर हटाओगे तो क्या हो जाएगा, इधर रूट लग जाएगा, यानी मैं कह सकता हूँ नौ बटे सोलह आ रहा है और बराबर में एक्स बटे वाई आ रहा है। ठीक है भाई, नौ रूट का, नौ का रूट क्या होता है, तो भाई तीन होता है तो तीन लिखा, सोलह का रूट चार होता है तो चार हो गया, तो ये आ गया एक्स बटे वाई आ गया। ठीक है भाई, भाई ये क्या आ गया, एक्स तीन बटे चार आ गया, जो कि एक्स बटे वाई आ गया है। अब यहाँ पर देख सकते हैं एक्स बटे वाई तीन बटे चार, मतलब थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आ रहा है। देख सकते हो थर्ड ऑप्शन करेक्ट आ रहा है, तीन बटे चार ये ऑप्शन आ चुका है। क्या भाई, दोनों की भुजाओं का अनुपात, तो याद रखना जब भी दो त्रिभुजों का क्षेत्रफल दे रखा हो तो उनका अनुपात जो होता है वो उनके भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। तो वही चीज़ हमने किया और इसके साथ कंपेयर किया, स्क्वायर यहाँ से हटाया तो इधर रूट लगा, रूट का में क्या हो जाएगा तीन बटे चार हो जाएगा और वही आंसर है। डन। तो चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो, ओके तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ हमारे पास क्या है, तो यहाँ में दे रखा है भाई तैंतालीसवां क्वेश्चन में कि एबीसी एक त्रिभुज है, भाई त्रिभुज दे दिया जिसमें A B C A C B बराबर है, यानी त्रिभुज की तीनों भुजाएँ बराबर है। तो भाई मैंने लिखा क्या भाई, एक त्रिभुज बना दिया यहाँ पे, ठीक है भाई, ये लिखा ए बी सी, इसने कहा ए बी बराबर सी ए बराबर में सी बी, भाई तीनों भुजाएँ बराबर है, यानी समबाहु त्रिभुज हो गया। चलो भाई बहुत बढ़िया, और तीनों भुजाएँ क्या है, दो ए है, यानी ये भी दो ए है और ये भी दो ए है और ये भी दो ए है, भाई तीनों भुजाएँ दो ए दो ए की हैं। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसने कहा ए डी एक लंब खींचा गया है बी सी पर, यानी यहाँ से मैंने एक लंब खींच दिया गया है यहाँ पे, ठीक है, जिसका नाम डी रखा गया, और ये बी सी का क्या होगा भाई, बीसी को ये समद्विभाजित करेगा, क्योंकि जब भी हम समबाहु त्रिभुज के अंदर लंब खींचते हैं तो वो एक माध्यिका भी बन जाती है। ठीक है, अब माध्यिका बन गई तो ये पूरा दो ए है, तो ये वाला एक आ गया, ठीक है भाई, ये एक आ गया, ये दो एक आ गया, और हमें ज्ञात क्या करना है, तो एडी का मान, यानी इस लंब को ज्ञात करना है। तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं एक बन रहा है सम, समकोण त्रिभुज बन रहा है, और समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस लगेगा, यानी कर्ण का वर्ग जो होगा, यानी दो ए का वर्ग जो होगा वो बराबर किसके होगा, तो ए का वर्ग, इस ए का वर्ग होगा, और इसको अगर एक्स मान ले तो इस एक्स का वर्ग होगा, भाई यही होगा। हमें फाइनली एक्स निकालना है जो कि ए डी है, तो एक्स का वर्ग निकालेंगे, तो इसको उठा के इधर लाया तो चार ए स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर ये आ गया। इसको घटाते ही आ रहा है तीन ए का स्क्वायर बराबर में एक्स का वर्ग होगा, और यहाँ से एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, स्क्वायर हटाया हमने, स्क्वायर को यहाँ से हमने हटा दिया, यहाँ से हटाते ये इस साइड लगेगा रूट तीन और ए आ जाएगा। भाई x का मान आ गया रूट तीन ए, ठीक है, x का मान कितना आ गया, रूट तीन ए आ चुका है और ये यहाँ पर x का मान निकल चुका है। और क्या ऑप्शन में ऐसा है, तो भाई ये सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, जिसमें हम देख सकते हैं रूट तीन ए या फिर ए रूट तीन, ये चीज़ आ चुकी है। इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन में देखते हैं क्या होगा। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर भाई प्रश्न चौवालीस दे रखा है, इसमें दे रखा है समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी भुजाओं के क्या होता है। भाई समरूप दो त्रिभुज अगर समरूप हैं तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या है। मान लो पहला त्रिभुज, त्रिभुज एक जो है वो समरूप है त्रिभुज दो के, तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, क्या होता है भाई, तो ये होता है इनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर। तो भाई इसमें कहीं लिखा हुआ है ऐसा कुछ, वर्ग के अनुपात, अनुपाती है, व्युत्क्रमान में है, इनमें से कुछ भी नहीं। तो भाई इसने क्या कहा भाई, भाई क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी भुजाओं के वर्ग के अनुपात होता है, वही बताया था अभी मैंने। भाई भुजा अगर मान लो इसकी भुजा x है, इसकी भुजा y है, तो इनके अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। तो वही चीज़ है, भुजाओं के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है, यानी फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आता है। ओके, तो इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो देखा तो एक मिनट, बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन में देखते हैं किस तरीके का है। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो भाई पैंतालीसवां क्वेश्चन, किसी समचतुर्भुज की संलग्न भुजाओं को मिलाने पर कैसा चतुर्भुज बनता है। भाई समचतुर्भुज की बात करें कुछ कैसा होता है, भाई इस तरीके का समचतुर्भुज है। समचतुर्भुज का मतलब क्या होता है, चारों भुजाएं बराबर होती है, ठीक है, और ये आमने सामने की भुजाएं भी बराबर होती है, मतलब वो समांतर भी होती है, ठीक है। चलो भाई अगर मैं ऐसा ही एक और बना दूं यहाँ पर और इसको मिला दूं तो क्या बन गया अब ये, भाई दोनों की संलग्न भुजाओं को एक साथ मिला दिया गया, मतलब एक जैसे भुजाओं को एक साथ मिला दिया गया है। अब ये किस तरीके का बन गया, तो अब आपको क्या दिख रहा है भाई, ये कुछ इस तरीके का बड़ा सा बन गया, ठीक है। अब इसकी चारों भुजाएं बराबर नहीं है, इसका मतलब इसे हम समचतुर्भुज नहीं कह सकते। तो अब क्या आ गया, तो अब ये बन गया है समांतर चतुर्भुज, क्योंकि आमने सामने की भुजाएं बराबर और समांतर हैं, तो इसे समांतर चतुर्भुज कहेंगे। तो भाई कहीं पर है तो ये भाई सेकंड ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है हमें समांतर चतुर्भुज, और इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो इसको हमने चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन देखते हैं किस तरीके का क्वेश्चन है। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो समद्वि समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, मतलब ये समद्विबाहु भी है और समकोण भी है, ठीक है। इसमें दे रखा है भाई क्या, इस तरीके से मैं बनाता हूं, ये है ए, बी और सी, जिसमें ए बी जो है, सॉरी ए सी, ए सी जो है बी सी के बराबर है। एक मिनट भाई, ए सी जो है वो बी सी के बराबर, मतलब ये भुजा इसके बराबर दे रखा है, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसने कहा ये समकोण है, सो समकोण कहाँ होगा भाई? समकोण को अगर मैं यहाँ रखूं तो ये सबसे बड़ी भुजा होनी चाहिए, क्योंकि समकोण के सामने कर्ण होता है, ठीक है, वो बड़ी भुजा होगी। अब ये दोनों तो सेम है, तो भाई यही भुजा तो बड़ी हो सकती है, तो हम इसको ले सकते हैं नब्बे का, यानी सी कोण नब्बे डिग्री का है, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया, सी कोण नब्बे डिग्री का है। अब इसने कहा है ए सी बराबर बी सी, जो कि हमने लिख दिया। अब ए बी का वर्ग क्या होगा भाई? यहां पर देख लो, अगर ये नब्बे का होगा तो इसके सामने ये कर्ण आएगा, ठीक है, और इसका वर्ग क्या होगा? तो भाई ए बी का वर्ग, इस कर्ण का वर्ग जो होगा, ए बी का वर्ग, वो बराबर होगा बाकी दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर, यानी हम कह सकते हैं ए सी का वर्ग प्लस में बी सी का वर्ग होगा, यही होगा, ठीक है। अब यहां पर क्या चीज हो रहा है भाई, यहां पर हम कह सकते हैं, यहां पर कह सकते हैं भाई इन दोनों, ये दोनों क्या है, सेम है, एग्जैक्ट सेम है, तो क्या चीज हो जाएगा भाई, ये चीज हो जाएगा भाई ए सी और ये भी ए सी हो जाएगा, क्योंकि हमें दिखा लिख रखा है दोनों बराबर है, यानी ये दोनों आपस में जुड़ते हैं तो ये दो ए सी का वर्ग हो गया, ठीक है, ये चीज आ चुका है यहाँ पे, यानी ये वाली कंडीशन प्रूव हो गई। लेकिन वो किस कंडीशन पे प्रूव हुई है? वो सिर्फ तब प्रूव हुई है जब ये समकोण आ रखा है, मतलब सी वाला समकोण है, ये दोनों समकोण नहीं है, सी समकोण है तब होगा, ठीक है। तो यहां पर ये समकोण किसको बता रहा है? तो सी को बता रहा है। तो यहां पर वही चीज बता रखा है कि कौन सा समकोण है, ए है, बी है, सी है। तो हमने देखा भाई सी से आंसर आया है, यानी सी समकोण होगा। तो यहां पर हम देख सकते हैं भाई पहला ऑप्शन करेक्ट होता है, ठीक है। इसको मैंने पूरा ही एक्सप्लेन कर दिया है शुरू में, एक लॉजिकल देखो, एक तो हो गया कि आपको बेसिक पता होना चाहिए, एक होता है कि भाई बेसिक अब पता चल गया है, अब बेसिक पता चल गया तो अब डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर कैसे निकलेगा ये भी पता होना चाहिए। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आपको ये बताऊंगा कि जैसे ही आप ऐसा त्रिभुज देखो देखोगे जो कि समद्विबाहु है, तो उसका समकोण हमेशा दो बराबर भाग भुजाओं के बीच वाला कोण ही होगा, याद रखना हमेशा, क्योंकि उसी के सामने एक भुजा जो होगी वो बड़ी या छोटी हो सकती है, बराबर तो नहीं करनी ना हमें भाई। समकोण के सामने वाली भुजा तो बड़ी होती है, तो बड़ी वाले के लिए सी ही समकोण होगा, ठीक है, यानी दो बराबर भुजाओं के बीच का कोण ही समकोण होगा। ओके, तो ये चीज यहाँ क्वेश्चन समाप्त होता है। इसको मैं देखता हूँ भाई क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ हमें दे रखा है भाई समकोण त्रिभुज जो है ए बी सी, इसमें कोण ए जो है वो नब्बे का है, ठीक है भाई। और क्या दे रखा है भाई, ए डी लंब है बी सी के, भाई ए डी लंब है बी सी के, ठीक है। अब इसने कहा है भाई ए बी का वर्ग क्या होगा, ए बी का वर्ग क्या होगा। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं भाई मैंने एक समकोण बनाया, इसमें देखा कोण ए जो है वो नब्बे का है, और उसके बाद क्या आएगा भाई, बी आएगा और सी आएगा, ये आ गया भाई बी और सी आएगा, ठीक है। अब इसने कहा है ए बी का वर्ग क्या होगा, तो ए बी का वर्ग अगर मैं निकालना चाहूं तो क्या होगा, भाई ए बी का वर्ग निकाल। अच्छा एक और चीज क्या रखी है इसमें, क्या क्या रखा है, ए डी लंब भी है यहाँ पे, यहाँ से मैंने एक लंब खींचा है जिसका नाम डी है, जो कि बी सी पर है, ठीक है भाई। अब इसने कहा है ए बी का वर्ग क्या होगा इनमें से, भाई इनमें से क्या होगा, तो इसमें से बात करें तो हम जानते हैं कि ये त्रिभुज छोटा वाला और बड़ा वाला आपस में समरूप हो सकता है। अब यहाँ पर बीसी और बीडी का रिलेशन, मतलब बीसी और बीडी का मतलब बड़े त्रिभुज और छोटे त्रिभुज का रिलेशन अगर जब पहले निकालेंगे तभी आंसर निकलेगा इसका। तो भाई इसको और इसको जब समरूप करोगे तो कैसे समरूप होगा, तो भाई ये कोण देखो, एक छोटा त्रिभुज लिया और एक बड़ा त्रिभुज लिया, छोटे त्रिभुज में बी कोण बराबर है तो भाई बिल्कुल बराबर है, और छोटे त्रिभुज में ये 90 का है, इसमें बड़े में ये 90 का है, तो दो कोण बराबर हो गए, दोनों आपस में समरूप हो गए। तो लिखेंगे कैसे, तो भाई लिखेंगे त्रिभुज बी डी ए जो है ये समरूप हो जाएगा त्रिभुज बी ए सी के, ये समरूप हो गया। चाहिए क्या हमें ए बी का वर्ग, तो ए बी का वर्ग कैसे आएगा, ए बी यानी पहले और लास्ट को चेक करें तो यहाँ क्या आएगा, बी सी आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ की बात, दूसरे की बात करें क्या चाहिए हमें, इधर बी ए बी लिखा हुआ है, ठीक है, यानी शुरू के दो ये लेंगे तभी तो ये वाला ए बी हम ले पाएंगे, ए बी ही तो चाहिए क्योंकि ए बी का वर्ग चाहिए। तो हमने लिखा भाई बी डी बटे में ए बी आ गया, इस ए बी को इधर गुना करेंगे तो ए बी का वर्ग आएगा और बराबर में आएगा बी डी गुने में डी सी, बी सी सॉरी। क्या ऑप्शन में कहीं ऐसा है कि भाई बी डी और बी सी है, तो बी डी और बी सी तो पहला ऑप्शन ही आ रहा है, तो यही बिल्कुल करेक्ट आएगा इसका। तो आपको पहले पता होना चाहिए इसको छोटे वाले को बड़े वाले के समरूप करना होगा, और ये समरूप होते हैं। अब समरूप होने की वजह से इनकी भुजाएं एक ही अनुपात में होगी, और जब इनकी भुजाएं एक ही अनुपात में होगी तो उसको जब मैं गुना करूंगा तो कुछ ऐसा ही आंसर आ जाएगा, जो कि आ रहा है भाई ए बी का वर्ग बी सी गुने में बी डी के, सॉरी क्या है बी सी गुने में बी सी, हाँ बी डी बी डी लिखा है भाई, बी सी और बी डी लिखा है, डन। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ओके चलो हाँ जी। तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ हमें दे रखा है अड़तालीसवें क्वेश्चन में कि भाई त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ समरूप है, तो हम भाई समरूप लिखते हैं इसको। भाई समरूप मैंने लिख दिया, त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ के। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसने ये कहा है त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कितना है, 16 है। भाई त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल ए बी सी का ये कितना दे रखा है, तो ये 16 दे रखा है, ठीक है भाई। उसके बाद क्या रखा है त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल कितना है, 25 है, तो त्रिभुज हमने डी ई एफ, डी है, D for dog, D E F का क्षेत्रफल कितना है, तो ये हमें 25 दे रखा है, ठीक है भाई। अब इसने कहा है बी सी 2.3 है तो फिर ई एफ कितना होगा। अब एक चीज देखिए, इसमें क्या है, क्षेत्रफलों का अनुपात हमें दे रखा है और भुजाओं में एक भुजा दे रखी है बीसी, बीसी दे रखा है। अब बीसी के अकॉर्डिंग कहा जाए तो बीसी के साथ अनुपात कौन सा आएगा, तो बीसी लास्ट वाला है तो इधर लास्ट वाला आएगा जो कि ई एफ आएगा, ठीक है, ये चीज आएगा। और हमें एक चीज पता है कि भाई क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है, त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात, वो भी कौन से त्रिभुज, दो आपस में समरूप त्रिभुज, उनके क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है वो उनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है, ये चीज होता है। अब यहाँ से वर्ग हटाएंगे तो इधर रूट लगेगा, रूट लगने का मतलब क्या आ रहा है, ये आ गया रूट सोलह रूट पच्चीस, अब बराबर में आ रहा है बी सी बटे में ई एफ आ रहा है, ठीक है भाई, बी सी बटे में ई एफ आ रहा है। अब यहाँ से वर्ग हम हटाते हैं तो ये आ गया, रूट यहाँ पर लगेगा तो क्या हो जाएगा, तो भाई रूट सोलह है, रूट पच्चीस है, रूट सोलह, सोलह किसका रूट क्या होता है, तो भाई चार होता है, और पच्चीस का पाँच होता है, यानी हम यहाँ पे कह सकते हैं चार बटे पाँच बराबर में बी सी बटे में ई एफ, ठीक है भाई। बी सी बटे ई एफ क्या आ रहा है, चार बटे में पाँच आ रहा है, और ये यहाँ पर ये डन होता है बिल्कुल। और इसको देखते हैं भाई कहीं पर ये ऑप्शन आ रहा है, भाई क्या चाहिए था हमें, हमें चाहिए था, अच्छा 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 अभी तो ये ऑप्शन आया बस बी सी बटे ई एफ, तो क्या हमें यही निकालना है? नो, ये तो नहीं निकालना। हमें क्या चाहिए, सिर्फ ई एफ का मान चाहिए। अब ई एफ का मान इसी से निकलेगा क्योंकि हमने यहाँ पर रिलेशन निकाल दिया, अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर हम देखते हैं बी सी कितना है, दो पॉइंट तीन, उसको रखो, आएगा आंसर अपने आप चार बटे पाँच बराबर में दो दशमलव तीन बटे में ई एफ है, ठीक है। इसको उठा के इधर लेके जाएंगे तो ई एफ ऊपर जाएगा, ये ऊपर चला गया, चार नीचे आएगा और पाँच ऊपर जाएगा, ये आ गया हमारे पास, ठीक है भाई। इसको जब पाँच को ऊपर गुना करेंगे तो कितना होगा, पाँच दूनी दस और पाँच या पंद्रह, ग्यारह पॉइंट पाँच बटे में चार आ रहा है भाई, ये चीज़ आ रही है। इसको जब मैं भाग करता हूँ तो ये कितना आएगा, तो इसको भाग करेंगे तो भाई चार दूनी आठ आ रहा है, ठीक है भाई। अब बचा पैंतीस, तो चार अट्ठे बत्तीस आ रहा है, बचा तीन, चार सत्ते अट्ठाईस आ रहा है और चार पंचे बीस आ रहा है। हाँ, ई एफ कितना आ गया, इतना आ गया। ऐसा कहीं ऑप्शन में दिखा हुआ है भाई? इसको प्रॉपर भाग करना, अगर आप डायरेक्ट नहीं कर सकते हो तो प्रॉपर लिख के भाग करना भाई, गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसको प्रॉपर तरीके से भाग कर लेना। इसको भाग किया तो इतना है दो आठ सात पाँच, मतलब दो दशमलव आठ सात पाँच यहाँ रखा है, और ये हमारा सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आता है। और इसको हम चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में देखते हैं कैसा है भाई। यहाँ पर हम सारी वैरायटीज़ के क्वेश्चंस को देख रहे हैं, सारी वैरायटीज़, ठीक है, कुछ भी नहीं छोड़ना। कहीं भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको लगे कि भाई अब ये नहीं आता था, वो छूट के छुड़वा दिया, वो छुड़वा दिया। नो, अभी टाइम है आपके पास, प्रैक्टिस कर रहे हो, प्रैक्टिस करते रहो, हर चीज़ बिल्कुल बेसिक से और एडवांस लेवल तक करते रहेंगे कि भाई आखिर तक कहीं कोई दिक्कत ना हो। ओके, चलो हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ हमें दे रखा है क्या भाई, उनचासवें क्वेश्चन में दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होता है। तो भाई दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। तो भाई उनके माध्यिका के वर्ग, शीर्षलंब कोण, अरे अरे भुजा तो है ही नहीं, भुजा नहीं है तो क्या हम इसको हम इनमें से कोई नहीं पर टिक मार दे क्या, ऐसा कुछ कर सकते हैं? तो नो, याद रखना भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। साथ साथ में माध्यिका अगर लिखी हुई है, ये माध्यिका लिखी है तो ये भी ठीक है, माध्यिका की बात करें तो ये भी ठीक है, ये भी आपका होगा, ठीक है, इसका भी, इसके भी अनुपात के वर्गों के बराबर होगा बिल्कुल, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देख लो यहाँ पे, जैसे कि मैंने देखा यहाँ पर ये चीज़ हो गई दो त्रिभुज, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये पी हो गया, क्यू हो गया और आर हो गया, ठीक है भाई। अब ये ये क्या होते हैं, दो त्रिभुज अगर ये समरूप है, समरूप का मतलब क्या है, ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है और ये वाला इसके बराबर है, ये चीज़ हो जाएगा, ठीक है। इसको डबल किया, इसको ट्रिपल कर दिया, ये क्या बराबर, ठीक है, तीनों कोण तीन कोण बराबर हो गए भाई, समरूप है तो बराबर होंगे। अब इनकी भुजाओं का अनुपात तो इनके क्षेत्रफल का अनुपात इनके भुजाओं के अनुपात के बराबर होता है, ठीक है, मतलब भुजाओं के अनुपात के वर्गों के बराबर होता है। ये तो ये तो चीज़ हम बहुत बार पढ़ चुके हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ पर कुछ नया आया है क्या, माध्यिका की बात। तो क्या माध्यिका का अनुपात भी उनकी भुजाओं के अनुपात के बराबर होता है? तो उसको चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर एक माध्यिका खींची, यहाँ पर भी माध्यिका खींची। माध्यिका खींचते ही क्या होगा, अगर ये साइड थी हमारे पास दो ए, ये क्या है दो बी और ये है दो सी है, ठीक है। और यहाँ की बात करें, ये हमारे पास है चार ए, चार बी और चार सी, इस तरह से हमने लिख लिया, ठीक है भाई, अलग अलग भुजाएं हैं। लेकिन यहाँ हम देख पा रहे हैं इसका डबल ये है, इसका डबल ये है, इसका डबल ये है, भाई डबल डबल हो रहा है, नहीं अनुपात तो दो के हो रहे हैं, ठीक है। अगर मैंने माध्यिका खींची तो ये मध्य बिंदु हो जाएगा और ये दो बी की जगह सिर्फ बी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, दो बी की जगह सिर्फ बी हो जाएगा। सेम कंडीशन यहाँ की बात करें तो ये चार बी है तो चार बी की जगह क्या हो जाएगा, तो चार बी की जगह ये हो जाएगा, इधर दो बी हो जाएगा और इधर दो बी हो जाएगा, ठीक है। अब अगर मैं त्रिभुज की बात करूं, इस छोटे त्रिभुज के इस छोटे त्रिभुज की बात करूं तो भाई इनका एक कोण बराबर है, तो भाई बिल्कुल है, ठीक है। भाई एक भुजा अनुपात में है तो भाई बिल्कुल एक ही अनुपात में है, ठीक है, मतलब एक ही अनुपात में ये चीज़ आ रखा है। उसके बाद ये देखें तो ये बी है, ये दो बी आ रखा है, तो यहाँ भी वही अनुपात हो रहा है, क्योंकि यहाँ दो ए से चार ए, भाई क्या हो रहा है, दो ए से चार ए आ रहा है, और इसकी बात करें तो बी बी से दो बी आ रहा है। अब काटा तो हमने ये आ रहा है दो पे और ये आ रहा है दो पे, एक बटे दो यानी एक बटे दो और एक बटे दो आ रहा है, यानी यहाँ से हमारा सिद्ध हो रहा है कि ये छोटा त्रिभुज और छोटा त्रिभुज आपस में समरूप हो रहा है, ठीक है। अगर ये दोनों त्रिभुज समरूप हो रहे हैं तो इस कंडीशन से दो भुजाएं एक अनुपात में तो तीसरी भुजा भी होगी, यानी अब ये माध्यिका भी एक ही अनुपात में होगी। तो इसके साथ साथ हम लिख सकते हैं इसी का अनुपात होगा ए डी और एस पी एस, ये भी अनुपात में ही होगा। यानी अब इससे क्या सिद्ध होता है, यहाँ पर मैंने पूरी चीज़ सिद्ध करके बता दिया आपको, ठीक है। वैसे आपको सिद्ध नहीं करना, लेकिन जस्ट समझाने के लिए भाई ये लॉजिक भी ठीक है यहाँ पे, ठीक है। अगर माध्यिका आएगी तो भी ठीक है, क्योंकि दो त्रिभुज अगर आपस में समरूप हैं तो उनकी भुजाएं तो एक ही अनुपात में होती है और साथ ही साथ उसकी माध्यिका भी एक ही अनुपात में होती है। डन, चलो भाई ठीक है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होता है, इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ओके चलो।
हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ में दे रखा है भाई 9 मीटर तथा 14 मीटर दो ऊंचे दो खंभे हैं, ठीक है भाई, और उनके बीच की दूरी 12 मीटर है। तो भाई इसको बनाते हैं, ये 9 मीटर बनाया, ये 14 मीटर बना दिया, ये 9 का हो गया, ये 14 का हो गया, ठीक है। इनके बीच की दूरी कितनी है, तो भाई इन दोनों के बीच की दूरी 12 मीटर है। तो हमने यहाँ पर लिखा क्या भाई, इसके बीच की दूरी ये लिख दिया 12 मीटर, ठीक है। अब इसने कहा है तो इसके शीर्षों के बीच की दूरी निकालनी है, मतलब यहाँ पर ये शीर्ष दे रखा है और ये शीर्ष दे रखा है, इनके बीच की दूरी निकालनी है। तो ये दूरी कैसे निकलेगी, तो इसको निकालने के लिए हम एक समांतर रेखा यहाँ पर भी खींचेंगे। अब ये 9 का है तो इधर भी ये 9 का होगा भाई, बिल्कुल होगा। अगर ये 9 है तो ये 5 का होगा, क्योंकि टोटल तो 14 था ना भाई, टोटल ये 14 था, ठीक है। तो ये पूरा 14, ये 9 है तो ये तो 5 का ही होगा, डन। अगर ये 12 का है तो ये भी 12 का होगा, ठीक है भाई। ये 12 हो गया, 5 हो गया। अब यहाँ से कर्ण निकाल सकते हैं। तो भाई इन दोनों भुजाओं के वर्गों का योग इसके कर्ण के वर्ग के बराबर होगा, यानी मैं अगर इसके x की बात करूं तो ये x होगा किसके बराबर, x का वर्ग 12 का वर्ग प्लस में 5 के वर्ग के बराबर होगा। यहाँ से x का मान बात ज्ञात करें तो 12 का वर्ग 144, 5 का वर्ग 25, यानी 169 आ रहा है, और यहाँ स्क्वायर चल रहा है, और अगर स्क्वायर हटाते हैं तो रूट आएगा जो कि 13 बना देगा इसको, ठीक है। यानी इन दोनों के बीच की दूरी कितनी, x का मान कितना आ गया, 13 आ गया, ठीक है। दोनों पोलो खंभों के शीर्षों के बीच की दूरी 13 आ चुकी है, और 13 क्या ऑप्शन में है, तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है भाई, 13 आ चुका है। ओके, तो इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके चलो भाई ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, अगले क्वेश्चन में देखते हैं किस तरीके के क्वेश्चन है। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो समकोण त्रिभुज जो दे रखा है ए बी सी, जिसमें सी जो है वो समकोण है। चलो बहुत अच्छी बात है, जो दे रखा है हम लिख लेते हैं यहाँ पे। भाई यहाँ मैंने बनाया है एक त्रिभुज जिसके अंदर सी जो है समकोण कर दिया, और ये ए है और ये बी है, ठीक है भाई। अब इसने कहा है ए सी जो है, ए सी कौन सा है भाई, ये ए सी जो है रूट तीन बी सी के बराबर है, यानी बी सी को अगर मैं एक्स मान लूँ तो ये कितना होगा, ये रूट तीन एक्स होगा भाई, यही चीज़ दे रखा है। भाई ए सी कितना है, बी सी से रूट तीन गुना ज़्यादा है, मतलब रूट तीन गुना बी सी का, तो बी सी को अगर एक्स माना तो ये रूट तीन एक्स होगा, ठीक है। चलो भाई ठीक है। अब इसने कहा ए बी का मान ज्ञात करना है, इसका मान ज्ञात करना है। अब ये समकोण त्रिभुज है, समकोण के अकॉर्डिंग ए बी क्या होगा, तो ए बी की बात करें तो ये होगा हमारा बी सी का वर्ग प्लस में ए सी का वर्ग, भाई ये चीज होगा, यही होगा। बी सी की बात करें तो ये एक्स है तो एक्स का वर्ग प्लस में रूट तीन एक्स का वर्ग, भाई ये आ रहा है, इसको लिख सकते हैं एक्स का वर्ग प्लस में तीन एक्स का वर्ग, और ये हो जाएगा चार एक्स का वर्ग, ये आ रहा है हमारा ए बी का वर्ग आ रहा है।
ठीक है भाई, अब यहाँ से वर्ग हटाएँगे तो उस साइड रूट लगेगा, तो ए बी की बात करेंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स हो जाएगा। भाई ए बी कितना आ रहा है, दो एक्स आ गया। अब यहाँ पर क्या बोला भाई, दो सी, एक्स का मान क्या है, एक्स का मान बी सी है, तो इसको लिख सकता हूँ दो बी सी आ रहा है। तो दो बी सी कहीं पर है ए बी का मान, क्योंकि ए बी तो निकालना था हमें, ए बी का मान दो बी सी है, तो दो बी सी भाई पहला ही ऑप्शन करेक्ट आ रहा है, दो बी सी। इसको चेक कर लेते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा हमने तो इसे, तो इसको देखा तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो भाई, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें, सभी वर्ग होते हैं, सारे के सारे क्या होते हैं, वर्ग होते हैं। कौन से वाले भाई, <laughs> मतलब ये कहना चाहता है सभी वर्ग होते हैं, सभी वर्ग आपस में क्या होते हैं, तो भाई सभी वर्ग की बात करें तो क्या वो समानुपाती होते हैं, समरूप होते हैं, सर्वांगसम होते हैं, इनमें से कोई नहीं होते हैं, क्या होते हैं? तो भाई इसमें से की बात बताएँ तो भाई वो समरूप होते हैं, समान रूप होता है, क्योंकि कोई भी आकृति है, जैसे ये छोटा वर्ग है और ये बड़ा वर्ग है, इसके सभी कोण नब्बे के होते हैं। अगर कोई भी आकृति है उसके सारे कोण बराबर हो जाएँ, सारे कोण बराबर हो जाएँ और भुजा की बात कोई ना करे, ठीक है, बस सारे कोण बराबर हो जाए, तो सारे कोण बराबर होते ही वो दो आकृति आपस में समरूप हो जाएगी। तो यहाँ पर भी दोनों वर्ग क्या होंगे, समरूप हो जाएँगे, क्योंकि उसके सारे कोण बराबर हो रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर ये कोण बराबर हो रहे हैं और भाई इसकी भुजा अपने आप समान समान अनुपात में आएगी। तो भाई कंडीशन तो वैसे दोनों ही होनी चाहिए, कोण भी बराबर होनी चाहिए और भुजाएँ भी समान अनुपात में होनी चाहिए। डन, चलो भाई ठीक है, आज इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो, ओके तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर भाई तिरपनवा क्वेश्चन आ गया। तिरपनवें क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, एक समबाहु त्रिभुज है हमारे पास। समबाहु मतलब कैसा हो गया, तो भाई ये हो गया समान भुजा वाला, जिसकी तीनों भुजाएँ समान होती है, ए बी सी हो गया। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसके अंदर कहा है भाई ए डी जो है लंब डाला गया है बी सी पर, यानी यहाँ से एक लंब डाला गया है बी सी पर, ठीक है भाई डाल दिया गया। अब इसने कहा है सी डी का वर्ग क्या होगा, ये हमें ज्ञात करना है। अब देखो देखो इसने कहा है समबाहु त्रिभुज, तो समबाहु का मतलब क्या होगा भाई, ये भुजा को अगर मैं दो ए मानूं तो ये भी दो ए आएगा और ये भी दो ए आएगा, भाई सारी भुजाएँ बराबर होगी समबाहु मतलब। और ये अगर इस पे लंब डाला गया है तो याद रखना समबाहु में लंब डालते हैं जो किसी भी शीर्ष से, तो वो हमेशा उसकी माध्यिक माध्यिका भी होती है, यानी कि ये पूरा अगर दो ए है, ये पूरा दो ए है तो ये वाला ए होगा भाई, ये ए है, ये दो ए है और ये दो ए है, इस तरह से होगा, और ये तो ए ही होगा और ये ए होगा। क्यों? क्योंकि ये एक माध्यिका भी है। डन। अब इसने कहा है सी डी ज्ञात करना है, इसका मान हमें ज्ञात करना है। इसका मान कैसे ज्ञात करेंगे, तो भाई ये ए है, ये दो ए है और इसको मैंने एक्स मान लिया, ठीक है भाई एक्स मान लिया। अब यहाँ से हम देखते हैं भाई दो ए, भाई इसमें क्या है, एक त्रिभुज बन गया, कौन सा वाला, तो भाई समकोण त्रिभुज बन गया। तो समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस तो लगेगा ही, तो दो ए का वर्ग बराबर एक्स का वर्ग प्लस में ए का वर्ग, यही होगा। डन। अब यहाँ से क्या करते हैं, दो ए का वर्ग मतलब चार ए का वर्ग हो गया, इसको उठा के इधर लाएँगे तो ये ए का वर्ग हो गया बराबर में एक्स का वर्ग हो गया। इसमें से माइनस किया तो ये आ गया तीन ए का वर्ग बराबर में एक्स का वर्ग आ गया। अब यहाँ से ए के वर्ग की बात करें तो ये आ रहा है एक्स स्क्वायर बटे में तीन आ गया। ठीक है भाई, एक्स स्क्वायर बटे में तीन आ गया। क्यों भाई ऐसा क्यों किया? क्योंकि हमें ए ही ज्ञात करना था, ए कितना है डी सी, वही चीज़ ज्ञात करना है सी डी, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर सी डी का वर्ग, सी डी का जो वर्ग है वो बराबर है एक्स का वर्ग, एक्स कितना नाम है भाई ए डी है, ए डी का वर्ग बटे में तीन है। भाई ये कहीं ऑप्शन में दिख रहा है आपको? तो भाई ये रहा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। भाई इसी को हम लिख सकते हैं ना क्या, एक बटे में तीन गुने में ए डी का वर्ग लिखा जा सकता है इसको ही, तो भाई वही चीज़ लिखी हुई है यहाँ पे, तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होता है। इसको हम चेक करते हैं क्या ये सही है, तो देखा हमने तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे दिए गए आकृति में डीई जो है वो समांतर है बीसी के। भाई डीई कहाँ दिख रही है? ये डीई जो है समांतर है बीसी के। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब एक्स का मान हमें ज्ञात करना है, एक्स के मान का मतलब क्या होगा? तो भाई इसकी भुजाएँ भी एक ही अनुपात में होगी, तो भाई ले लेते हैं इसको भी। तो कैसे होगा भाई, इसमें हम कह सकते हैं भाई एडी, एडी मतलब इसको लिख लेता हूँ मैं, एडी बटे में डीबी बराबर किसके होगा? तो एई बटे में ईसी के बराबर होगा। भाई यही होगा, ए डी बटे में डी बी बराबर होगा ए ई बटे में ई सी के। तो इसको देख लेते हैं भाई, ए डी कितना है तो एक्स है, डी बी कितना है तो सोलह है, ए ई चौंतीस है और ये सत्रह है। ठीक है, सत्रह दूनी चौंतीस हो गया, सोलह को इधर गुना किया तो एक्स का मान आ गया सोलह दूनी बत्तीस आ गया। भाई एक्स का मान बत्तीस आ चुका है, तो एक्स का मान ही ज्ञात करना था, क्या ऑप्शन में बत्तीस है? तो भाई बिल्कुल सही, सेकंड ऑप्शन में बत्तीस दिया हुआ है। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें जो भाई पच-, पचपनवा क्वेश्चन है, इसके अंदर देखा जाए तो डीई समांतर है बीसी के। तो भाई देखा हमने, एक त्रिभुज खींच लेते हैं, उसमें हम खुद से बना लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमने बनाया एक त्रिभुज, ठीक है, जो कि क्या है भाई ए बी सी। ठीक है, इसने कहा है डी ई जो है वो समांतर है बी सी के। भाई यहाँ पर एक रेखा खींची हमने, ये लिखा डी और ई, और ये डी ई जो है वो बी सी के समांतर है। चलो भाई बहुत बढ़िया। अगर ये समांतर है तो इस अकॉर्डिंग क्या होगा, तो इसकी भुजाएँ एक ही अनुपात में होगी। ये जो दो भुजाओं को काट रहा है ना, ये दोनों एक ही अनुपात में होगा। और क्यों भाई, बीपीटी से। ठीक है, तो वही चीज यहाँ पर हम लिख रहे हैं क्या भाई, ए डी बटे में डी बी बराबर में ए ई बटे में ई सी, ये चीज होगा। ठीक है, अब ए डी बटे डी बी कितना है, पाँच बटे तीन दे रखा है, तो भाई इसको लिखा मैंने पाँच बटे तीन। ठीक है, और ए ई बटे ई सी यही हमें ज्ञात करना था। ठीक है, ये आ गया है पाँच बटे तीन, और पाँच बटे तीन आपको कहाँ दिख रहा है, तो भाई फर्स्ट ऑप्शन यहाँ दिख रहा है, भाई ये आ गया पाँच बटे तीन। तो इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई इसको देखा तो हमने बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पर हमने देखा भाई क्या, भाई अगर कोई भी रेखा किसी एक भुजा के समांतर है तो वो बाकी दो भुजाओं को एक ही अनुपात में काटेगी, और ये कहा, कहा था बीपीटी ने, और उसी के अनुसार हमने यहाँ पर आंसर निकाल दिया। डन। तो ये हमारा आंसर आ गया है। और इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन को देखते हैं किस टाइप का क्वेश्चन होगा। ओके चलो, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर देखा एक वर्ग और एक आयत आपस में क्या होते हैं। भाई एक वर्ग हमने बनाया, एक वर्ग बनाया, ठीक है, और एक आयत बना दिया, ये आपस में क्या होते हैं? तो इसकी बात करें तो ये समरूप नहीं है, ये समरूप हैं, इनमें से इनके अमाप बराबर हैं, मतलब इसके जो माप जो है वो बराबर हैं, इनमें से कोई भी नहीं। भाई क्या कहा जाए, क्या ये समरूप हैं? मतलब समरूप तब होता है जब इसके सारे कोण भी बराबर हो और सारी भुजा एक ही अनुपात में हो। तो भाई इसकी बात करें तो यहाँ पर ये सारे कोण तो बराबर हैं, पहली बात तो बिल्कुल ठीक, भाई सारे कोण बराबर हैं, लेकिन इसके भुजाएँ एक ही अनुपात में नहीं है। भाई ये अनुपात में हो जाए तो ये वाली नहीं होगी क्योंकि वो तो अलग है, ठीक है, तो वो एक ही अनुपात में नहीं है। जब एक ही अनुपात में नहीं है तो वो समरूप नहीं है, यानी हम कह सकते हैं ये समरूप नहीं होगा, ठीक है। और इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने इसको देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम भाई, ये समरूप नहीं है। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन में देखते हैं क्या होगा। हाँ जी, तो अगला क्वेश्चन हमारे पास है भाई सत्तावनवा क्वेश्चन, जिसमें ले दे रखा है भुजाओं की समान संख्या वाली दो बहुभुज समरूप हैं। मतलब कोई भी जो दो बहुभुज, बहुभुज का मतलब क्या हो रहा है, हो सकता है वो तीन भुजा हो, चार भुजा हो, पांच भुजा हो, छह भुजा हो, दस भुजा हो, कोई सी भुजा वाली आकृति, लेकिन दो हैं और दोनों की भुजाएं सेम हो रही हैं। अगर एक में पांच भुजाएं तो दूसरे में भी पांच ही भुजा होंगे, चार है तो चार ही रहेंगे, ठीक है भाई, दोनों भुजाओं में। अब इसने ये कहा है भुजाओं की समान संख्या वाले, मतलब सेम भुजा वाले दो बहुभुज, दो बहुभुज हैं वो आपस में समरूप होते हैं। कब होते हैं, क्या कंडीशन होती है जब समरूप होते हैं? तो भाई दो कंडीशन थी, सारे कोण बराबर होने चाहिए और सारी भुजाएं एक ही अनुपात में होनी चाहिए। भाई इसमें कहीं लिखा है संगत भुजाओं का अनुपात एक ही होना चाहिए, ये लिखा है संगत कोण बराबर होने चाहिए, या दोनों कंडीशन होनी चाहिए। तो भाई दोनों कंडीशन ही थी भाई, भुजाएं भी अनुपात में होनी चाहिए और संगत कोण भी बराबर होने चाहिए, दोनों कंडीशन रहेगी तब जाकर कोई भी दो बहुभुज जो होगा वो आपस में समरूप हो पाएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट आएगा क्योंकि इसमें दोनों ऑप्शन यहाँ पर आ रहे हैं, पहला और दूसरा दोनों कंपलसरी है, होना जरूरी है। ओके, तो इसको हमने चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें भाई अट्ठावनवा क्वेश्चन जो दे रखा है, दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं एक अनुपात दो में है। भाई दो त्रिभुज हैं वो समरूप हैं, कहा जाए तो फर्स्ट त्रिभुज जो है वो समरूप है सेकंड त्रिभुज के, ठीक है भाई, दो त्रिभुज आपस में समरूप हैं। अब इसने कहा है उनकी भुजाओं का अनुपात कितना दे रखा है, एक बटे दो, भाई एक बटे दो उनकी भुजाओं का अनुपात है। तो भाई इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? तो भाई क्षेत्रफल की बात करें तो क्या लॉजिक था इनका, क्षेत्रफल पहला वाला और बटे में क्षेत्रफल दूसरा वाला।
इसका जो अनुपात होता है वो इनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। यानी कितना आया तो भाई इसको कह सकते हैं एक बटे चार आ गया, यानी एक अनुपात चार। ये छठ चौथा पार्ट हमारा बिल्कुल करेक्ट आता है, जो कि दे रखा है एक अनुपात चार। इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पर आपको ये लॉजिक बिल्कुल पता होना चाहिए कि दो जो क्षेत्रफल होते हैं, अगर वो दो सॉरी दो त्रिभुज होते हैं वो आपस में समरूप हैं, तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। ठीक है, चलो भाई आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी, अगला क्वेश्चन जो दे रखा है भाई, दो समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल अनुपात कितना, इतना दे रखा है, तब उनकी संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा। फिर से वही कंडीशन, लेकिन उल्टी बात बोली गई है। दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक पहले पूछा था और एक ये तरीका है। इसमें भी वही चीज़ है भाई, एक त्रिभुज जो है वो दूसरे त्रिभुज के समरूप है। अब क्षेत्रफल की बात करें पहले वाला, और क्षेत्रफल की बात करें दूसरे वाला, इन दोनों का अनुपात जो है उनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। भाई ये ही फॉर्मूला था। अब भाई क्षेत्रफल का अनुपात हमें दे रखा है कितना है, उनचास बटे पच्चीस, तो लिखा हमने उनचास बटे पच्चीस लिख दिया, बराबर में x बटे में y है। ठीक है, वर्ग हटाओगे इधर रूट लग जाएगा, रूट लगने का मतलब क्या है, पूरा रूट लगाया मैंने, उनचास बटे में पच्चीस बराबर में x बटे में y है। भाई उनचास की बात करें कितना आएगा, तो ये सात आएगा, पच्चीस की बात करेंगे तो पाँच आएगा, तो सात बटे पाँच आया तो ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आ रहा है यहाँ पे। ठीक है, जो कि सात बटे पाँच है, सात अनुपात पाँच है। डन। तो इसको हम चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो यहाँ पर हमने देखा फिर से वही लॉजिक, मतलब ये फॉर्मूला कंपलसरी याद रखना, ठीक है, ये बिल्कुल ही याद होना चाहिए। क्या कि अगर दो त्रिभुज समरूप है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात उनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन के में देखते हैं क्या होगा। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है भाई, सभी आकृतियां समरूप है लेकिन वे क्या नहीं होंगे, वो क्या नहीं होंगे भाई, क्या वो सर्वांगसम नहीं होंगे या सर्वांगसम भी होंगे। देखो इसमें कंडीशन क्या कहा है, अगर सभी आकृतियां समरूप हैं तो वो आपस में सर्वांगसम नहीं होंगे या फिर सर्वांगसम भी होंगे। अगर समरूप है तो सर्वांगसम भी होंगे, ठीक है, या फिर उनके क्षेत्रफल बराबर होंगे, या फिर सभी उत्तर गल, गलत हैं, असत्य हैं। सॉरी क्या लिखा है, सभी उत्तर सत्य हैं ये, ठीक है, सारे ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो क्या चीज़ होगा, तो भाई एक चीज़ बता दूं कि अगर कोई ये छोटा सा त्रिभुज है जो कि समबाहु त्रिभुज है और एक बड़ा समबाहु त्रिभुज है, ये दोनों तो आपस में समरूप होते हैं, लेकिन समरूप तो हैं, इनका रूप तो एक जैसा है, लेकिन क्या ये सर्वांगसम है, क्या एग्जैक्ट सेम है, तो नहीं, ये तो छोटे बड़े हैं, यानी ये सर्वांगसम नहीं होंगे। अब सर्वांगसम नहीं है तो उस कंडीशन से क्या इनका क्षेत्रफल बराबर होगा, तो भाई ये तो बड़ा है, ये तो छोटा है, क्षेत्रफल तो इसका ज़्यादा होगा, इसका कम होगा, तो भाई क्षेत्रफल बराबर होंगे तो नहीं होंगे, ठीक है। अब इस वजह से दो गलत हो गए तो क्या सभी उत्तर सत्य हैं, तो ये भी गलत है।
अब आई बात सर्वांगसम नहीं होंगे, तो भाई ये दो अलग अलग त्रिभुज हैं, समरूप हैं, ठीक है, समान रूप एक जैसा दिख रहे हैं, लेकिन एक छोटा एक बड़ा है, तो सर्वांगसम नहीं होगा। तो यानी बात करें पहला ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आएगा जो कि सर्वांगसम नहीं होगा। और इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई देखा तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन यहाँ समाप्त होते हैं। आज के सेशन के सारे क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। आज के सेशन में हमने 31 से लेकर 60 तक यानी 30 क्वेश्चन MCQs के बेहतरीन बेहतरीन कंप्लीट किए हैं। अगर आपने आखिरी तक देखा है मतलब आपको मजा आ गया होगा, ठीक है। हमने अलग अलग टाइप के कॉन्सेप्ट को देखा और उन पर प्रैक्टिस भी कर ली है, एक एक कॉन्सेप्ट के आधार पर भी अलग अलग टाइप के क्वेश्चन किए हैं, जिससे कि अब आपके ये सारे कॉन्सेप्ट माइंड में सेट हो चुके होंगे। अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब ऐसे इस तरह के कोई से क्वेश्चन आते हैं इस टॉपिक पर, इस कॉन्सेप्ट पर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप बिल्कुल आराम से कर पाओगे। ओके, चलो भाई, अब इसके बाद फाइनली आपको बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको प्रोवाइड किया जाए और आपसे कहा जाए बाकी के लिए सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा तब आपको पूरे वीडियोस मिलेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको मिलने वाला है complete course, complete video course मिलने वाले हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और यहाँ पर आप लोगों की सुविधा के लिए कुछ नई चीज़ें भी है, वो क्या है, तो यहाँ पर आपके लिए सुविधा के लिए लॉन्च किया गया है मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट, जो कि है W W W dot magnet brains dot com. और भाई इसमें आपकी सुविधा के लिए ऐसी क्या चीज़ है, तो यहाँ पर आपको मिलने वाला है कंप्लीट वीडियो कोर्स, वो भी अरेंज फॉर्म में सिस्टमेटिक तरीके से, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। क्या है भाई, इंग्लिश मीडियम का सेक्शन अलग है, हिंदी मीडियम अलग है, स्पोकन इंग्लिश अलग है, एनटीएससी अलग है, और भी बहुत सी चीज़ें, ओलंपियाड है, आईआईटी जेई है, नीट है, यूपीएससी, बहुत सारी चीज़ें। यानी आप किसी भी कोर्स में लाइक करते हो तो उस कोर्स पर click कीजिए और उसके पूरे कोर्स को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर देख सकते हो। ओके, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मान लो कि आप हिंदी मीडियम में हैं तो आप हिंदी मीडियम पर click कीजिएगा, आप 10वीं कक्षा में हैं तो 10वीं कक्षा पे click कीजिएगा, और 10वीं कक्षा पे click करते आप देखोगे यहाँ पर 10वीं कक्षा के सभी फैकल्टीज आपके सामने विजुअल हो जाएंगे। अब यहाँ से आपको अगर किसी भी विषय में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उस विषय के टीचर के नीचे वॉच नाउ है, वॉच नाउ पे click कीजिए और click करते आप उसके पूरे कंप्लीट वीडियो को आप देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आप होम आप चाहते हो मैथमेटिक्स का कोर्स देखने के लिए, तो मेरे सामने नीचे वॉच नाउ पे click करोगे और वॉच नाउ पे click करते के साथ आप देखोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, जिसमें आप देखोगे पाठ्यक्रम का परिचय है, वास्तविक संख्या है, और उसके बाद बहुत से चैप्टर्स यहाँ पर विजुअल हैं। ओके, तो यहाँ पर अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी चीज़ टॉपिक मिसिंग है वो देखना है तो आप यहाँ पर बड़े आराम से देख सकते हो। अब यहाँ पर इस क्या क्या चीज़ें हैं हमारे पास, तो आप किसी भी चैप्टर को click करोगे तो भाई उसके अंदर सबसे पहले तो आपको मिलेगा उसके कॉन्सेप्ट वीडियो मिलेंगे, उसके बाद पूरे एनसीईआरटी का सॉल्यूशन मिलेगा, और उसके बाद कहते हैं MCQs क्वेश्चन है, वन शॉट वीडियो है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारी चीज़ें हैं। यानी अब आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं, कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज कहीं पे करने की जरूरत नहीं, भाई कोई कोर्स परचेज नहीं करना, कहीं ट्यूशन नहीं जाना है, हर चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल है, वो भी बेस्ट क्वालिटी में। तो भाई बस इसे ज्वाइन कीजिए और आखिर तक देखिए, भाई सब कुछ होने वाला है एक्सपर्ट तरीके से। ओके, तो आपको करना बस यही है, इस पर click करो, वीडियोस हैं, वीडियो पे click करोगे, click करते इस तरह से वीडियो प्ले हो जाएगी और आप इसका फायदा उठा पाओगे।
ओके, तो और उसके बाद फाइनली आपको बताना चाहता हूँ भाई मैग्नेट ब्रेन ने हिंदी मीडियम में जो कोर्सेज लॉन्च कर रखे हैं, जो कि छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स यहाँ पर मौजूद हैं। और भाई इसका फ़ायदा आप तो उठा ही रहे हो, तो इस चीज़ों को आप अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में या फिर कोई भी जान पहचान में है जो इन कक्षाओं में पढ़ते हैं उनको ये चीज़ें सजेस्ट कर सकते हो, जिससे भाई उनको भी इसका फ़ायदा मिले। ओके, और इसी के साथ कहना चाहता हूँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.